Hello friends, this is Jyoti Verma. Today I am going to start with difference between education and instruction, training, teaching and intro indoctrination. यानी शिक्षा और अनुदेशन, प्रशिक्षण, शिक्षण व प्रतिपादन में अंतर क्या है। इसमें हम पढ़ेंगे कि शिक्षा में जो अनुदेशन अनुदेशन होता है, instruction होता है, प्रशिक्षण, training, शिक्षण, teaching और प्रतिपादन, Indoctrination, इन सब में अंतर क्या है, ये शिक्षा से कैसे अलग है, किस प्रकार अलग हैं। जैसा कि यहाँ लिखा है, लोग मानते हैं कि अनुदेशन, प्रशिक्षण और विद्यालयीकरण आदि शब्दों को शिक्षा का पर्यायवाची मानते हैं, लेकिन यह सत्य नहीं है, इसमें बहुत अंतर है। लोग मानते हैं कि शिक्षा की तरह ही अनुदेशन, प्रशिक्षण, शिक्षण और प्रतिपादन ये सब एक समान है, लेकिन इस टॉपिक में हम ये पढ़ेंगे कि शिक्षा से किस तरह अलग है instruction, teaching, training और Indoctrination, ये सारी चीज़ें शिक्षा से किस तरह किस तरह से अलग है। लोग ऐसा मानते हैं, लेकिन ऐसा होता नहीं है कि ये सारी चीज़ें एक जैसी हैं। इन सब में डिफरेंस होते हैं, सबकी अलग क्वालिटीज़ हैं, सबकी अलग कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, सबकी अलग कंक्लूजन्स हैं, हर चीज़ें इसकी अलग हैं। इन सब चीज़ों का मेथड अलग होता है, इंस्ट्रक्शंस अलग होते हैं, हर चीज़ें अलग होती हैं, स्ट्रेटजीज अलग होती हैं, अलग अलग प्रकार से ये सारी चीज़ें की जाती हैं कक्षा में। तो इसमें हम आगे पढ़ेंगे कि कैसे teaching से, education से teaching, instruction, training और इंट्रो Indoctrination अलग है। फर्स्ट है difference between education and instruction, यानी शिक्षा और अनुदेशन में अंतर। तो इसका सबसे फर्स्ट पॉइंट है, जीवन में जीवन के अंत तक चलने वाली प्रक्रिया शिक्षा है। तो प्रक्रिया शिक्षा जो है वो जीवन के अंत तक चलती रहती है। शिक्षा जो है वो डायरेक्ट वे में भी आती है, इनडायरेक्ट वे में भी आती है। और अनुदेशन क्या है? अनुदेशन का आशय विद्यालय में दिए जाने वाले ज्ञान से है। अनुदेशन का मतलब क्या होता है? instruction जो टीचर आपको देता है क्लास में, ग्राउंड में, खेलने में, आपकी क्लास एक्टिविटीज़ में जो टीचर आपको instruction देता है, आप उसके अकॉर्डिंग ही पढ़ाई करते हैं, तो वो चीज़ हो गई instruction. तो इस प्रकार शिक्षा अलग है। instruction आपको सिर्फ स्कूल में मिलते हैं, कॉलेजेस में मिलते हैं, लेकिन रियल लाइफ में जो बाहर की लाइफ होती है उसमें नहीं मिलते। उसमें आप ज्ञान तो लेते हैं, मतलब education तो लेते हैं, लेकिन वो डायरेक्ट वे में नहीं होती कि आप किसी के instruction से ले रहे हैं education. नेक्स्ट है, शिक्षा एक स्वाभाविक व असीमित प्रक्रिया है। शिक्षा जो है वो स्वाभाविक भी है और असीमित भी है, उसकी कोई सीमा नहीं है। लेकिन जो अनुदेशन है एक कृत्रिम और सीमित प्रक्रिया है। अनुदेशन सिर्फ सीमित क्राइटेरिया में होता है, उसका क्राइटेरिया बहुत कम होता है। कॉलेज या स्कूल में या किसी भी ऐसी जगह पे जहाँ इंस्टीट्यूशन चलता है वहाँ पर हम instruction फॉलो करते हैं, लेकिन हर जो लाइफ में अदर चीज़ें हैं वहाँ हमें कोई instruction नहीं दिए जाते, वो ज्ञान हम अपने आप हासिल करते हैं अपने वे से।
थर्ड है हमारा शिक्षा में बालक का स्थान महत्वपूर्ण है। शिक्षा में बालक का स्थान महत्वपूर्ण है, ये तो बिल्कुल सही बात है। अनुदेशन में शिक्षा का स्थान महत्वपूर्ण है। मतलब जो शिक्षा होती है वो तो चाइल्ड सेंटर्ड होती है, मतलब बाल केंद्रित होती है, लेकिन जो शिक्षा जो instruction होता है वो टीचर सेंटर्ड होती है, मतलब टीचर उसको कंट्रोल में करेगा, instruction अपने हिसाब से देगा। फोर्थ है हमारा, शिक्षा में बालक की रुचि और मानसिक स्थिति को ध्यान में रखा जाता है। शिक्षा में जो होता है वो बालक की रुचि यानी इंटरेस्ट को देखा जाता है कि उसको किस सब्जेक्ट में, किस गेम में, किस एक्टिविटी में इंटरेस्ट है, और जो उसकी मानसिक स्थिति क्या है, उसका आईक्यू लेवल क्या है। और जो instruction है उसमें ये चीज़ें नहीं देखी जाती। वो instruction होते हैं क्लास में सबके लिए एक तरह के होते हैं, एक प्रकार के होते हैं। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे different between difference between education and training, मतलब training के अंदर और शिक्षा के अंदर क्या ऐसा अंतर है वो आगे हम पढ़ेंगे। इसमें फर्स्ट है हमारा, शिक्षा का प्रत्यय अत्यंत व्यापक है, मतलब शिक्षा व्यापक है, वाइडर लेवल पे। अभी शिक्षा का तो कोई नैरो नैरो लेवल है ही नहीं कि वो बहुत ही आ, कम है, और आ, जो प्रशिक्षण है उसमें मतलब training वो वाइडर नहीं है ज़्यादा, वो नैरो नैरो लेवल है। तो इसमें शिक्षा का प्रत्यय अत्यंत अत्यंत व्यापक है और प्रशिक्षण एक संकीर्ण प्रत्यय है। सेकंड है, शिक्षा का उद्देश्य व्यक्ति के व्यक्तित्व का सर्वांगीण विकास है। सर्वांगीण विकास में क्या क्या आता है? Intellectual development, emotional development, character development, social development, educational development, मतलब उसमें बहुत सारे economical development, political political development हो गया, यानी राजनीतिक विकास, सामाजिक विकास, आर्थिक विकास, सांस्कृतिक विकास, आध्यात्मिक विकास, शारीरिक विकास, शैक्षिक विकास, ये सारी चीज़ें ऑल ओवर डेवलपमेंट में आती हैं कि ऑल ओवर क्वालिटीज़, मतलब उसकी पूरी पर्सनैलिटी उस तरीके की हो जो समाज में एक अच्छा व्यक्ति कहलाता है। तो आगे है प्रशिक्षण का उद्देश्य क्या होता है? शिक्षा का उद्देश्य तो होता है सर्वांगीण विकास, और प्रशिक्षण का उद्देश्य होता है कि बच्चों के अंदर कौशल, किसी भी कौशल का विकास करना। मतलब मान लीजिए हम एयर होस्टेस की training ले रहे हैं, किसी टीचर की training ले रहे हैं, किसी भी किसी भी ऐसी पोस्ट की training ले रहे हैं जो सिर्फ उसी उसी का सिलेबस कवर करेगी, उसी के हिसाब से हमें प्रशिक्षण दिया जाएगा, उसी के हिसाब से हमें training दी जाएगी। उसका कोई भी वाइडर ऐसा नहीं होता कि वो अदर चीज़ें भी आपको उसके अंदर पढ़ाएंगे या अदर चीज़ें भी आपको उसकी training दी जाएगी। जो आपका क्राइटेरिया है बस उसी के हिसाब से आपको training दी जाएगी। तो ये वाइडर नहीं है इतना, और education जो है वो वाइडर है। नेक्स्ट है, शिक्षा स्वाभाविक प्रक्रिया है। शिक्षा एक स्वाभाविक प्रक्रिया है, जबकि प्रशिक्षण औपचारिक है। औपचारिक मतलब ऐसा नहीं है हमने कहीं से भी कोई भी training लेनी शुरू कर दी, उसका प्रॉपर एक एडमिशन होता है, आपको प्रॉपर एक सिलेबस दिया जाता है कि आपको इसके अकॉर्डिंग आपकी training शुरू होगी, आपकी आ, आ, हर चीज़ें मतलब उनका एक डिसिप्लिन होता है। तो जो डिसिप्लिन है वो प्रशिक्षण में बनता है कि उसके अकॉर्डिंग ही आपको पढ़ना है, हर चीज़ को अपने हर चीज़ की training लेनी है, किसी भी चीज़ की, किसी भी कोई भी क्राइटेरिया ले लीजिए, कोई भी प्रोफेशन ले लीजिए, हर किसी की training का अपना एक अलग वे होता है, अपने एक अलग instructions होते हैं उसके अंदर। सो नेक्स्ट हम पढ़ेंगे difference between education and indoctrination, यानी शिक्षा व प्रतिपादन में अंतर। सो फर्स्ट है इसमें शिक्षा का क्षेत्र व्यापक है जबकि प्रतिपादन का क्षेत्र सीमित है। सेम uh, एज वही चीज़ है इसके अंदर कि शिक्षा एक वाइडर लेवल पर है और प्रतिपादन जो है हमारा Indoctrination वो एक सीमित स्तर पर है। नेक्स्ट है शिक्षा का उद्देश्य व्यक्तित्व का विकास है, मतलब शिक्षा का उद्देश्य यही है कि पर्सनैलिटी का डेवलपमेंट हो। जैसे कि लास्ट पॉइंट में मैंने आपको बताया, हर चीज़ आ, आ, मतलब हर डेवलपमेंट बच्चे का या किसी भी पर्सन का पूरा सर्वांगीण विकास। और प्रतिपादन केवल भावात्मक पक्ष से संबंधित है, मतलब वो सिर्फ इमोशन से संबंधित है। थर्ड है हमारा शिक्षा में अनेक शिक्षण विधियां होती हैं, शिक्षा में बहुत सारे teaching मेथड्स होते हैं, जबकि प्रतिपादन में होता है सिर्फ व्याख्यान विधि। प्रतिपादन कैसे किया जाता है, सिर्फ वो लेक्चर मेथड से किया जाता है, यानी व्याख्यान विधि को अधिक महत्वपूर्ण दिया जाता है इसके अंदर। नेक्स्ट है हमारा शिक्षा बुद्धिमान बालकों पर तेजी से प्रभाव डालती है। प्रतिपादन में तर्क के लिए कोई स्थान नहीं होता। तो शिक्षा जो है वो बुद्धिमान, जो इंटेलिजेंट, इनका आई I Q level अच्छा होता है, उनके ऊपर बहुत अच्छे से प्रभाव डालती है, बहुत जल्दी बच्चे सीखते हैं। लेकिन जो प्रतिपादन होता है, प्रतिपादन में तर्क के लिए कोई स्थान नहीं होता, उसमें सोचने का, ऐसे लॉजिक देने का कोई स्थान नहीं होता, वो डायरेक्ट लेक्चर मेथड उसके लिए अच्छा होता है। नेक्स्ट है difference between education and teaching, शिक्षा व शिक्षण में संबंध, यानी जो teaching है और education है। uh, लोग सोचते हैं कि teaching और टीच मतलब जैसे education है, शिक्षा है और teaching उसको पढ़ाना, पढ़ाने वाला टीचर एक, ये सेम चीज़ें हैं, लेकिन ये डिफरेंट है। इसमें फर्स्ट है शिक्षा का क्षेत्र बहुत व्यापक है, सेम एज शिक्षा बहुत ज़्यादा वाइडर लेवल पर है। अध्यापक का क्षेत्र संकुचित है, उसका क्षेत्र जो है, उसका जो क्राइटेरिया है वो बहुत ही कम है। मानते हैं कि शिक्षक के बिना शिक्षा नहीं ली जा सकती, लेकिन उसका जो क्षेत्र होता है वो संकुचित होता है। भले ही हमने कोई ऐसी चीज़, ज़रूरी नहीं है कि टीचर ही हमें कोई चीज़ समझाए, सिलेबस के अदर हम कुछ चीज़ें खुद भी सीखते हैं, कुछ अपने समाज से, कुछ आ, कहीं आ रहे हैं, कहीं जा रहे हैं, कोई चीज़ हमने ऐसी देखी जो हमें न्यू लगी, हमने वो चीज़ लर्न की, तो वो चीज़ें अलग होती हैं। ज़रूरी नहीं है कि टीचर ही हमें सब कुछ सिखाए। सेकंड है हमारा शिक्षा में बालक को महत्वपूर्ण स्थान प्रदान है, तो बालक को महत्वपूर्ण स्थान शिक्षा में प्रदान है, हाँ चाइल्ड सेंटर्ड है। शिक्षण में प्रमुख स्थान शिक्षक का है, हाँ शिक्षण में मतलब टीचर के लिए, teaching के लिए टीचर का प्रमुख स्थान है।
लास्ट है हमारा शिक्षा औपचारिक और अनौपचारिक दोनों, निरौपचारिक दोनों है। शिक्षा जो है वो डायरेक्ट भी है और इनडायरेक्ट वे में हर तरीके से ली जा सकती है, जबकि शिक्षण जो है वो केवल औपचारिक है। शिक्षण सिर्फ हमारा डायरेक्ट वे में होता है। सो, ये थे हमारे कुछ पॉइंट्स जिसमें हमने देखा कि डिफरेंस क्या क्या है education से डिफरेंट, मतलब education के साथ training में क्या डिफरेंस है, और education के साथ Indoctrination में क्या डिफरेंस है, और education से teaching में क्या डिफरेंस है, और education से ही instruction का क्या डिफरेंस है। सो, ये ये पॉइंट हमारा ख़त्म होता है और यही हमारी फर्स्ट यूनिट ऑफ Philosophy ख़त्म होती है। Thank you so much for watching this video. मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें एंड शेयर करें। Thank you.